हे गाइस, वाच आप, इस शुवरीप रमीगाजिस फर यू और इस वीडियो में खास करके मेरे पास है OnePlus 5T हाँ दोस्तों बहुत रिट्पेस्ट किया था OnePlus को लेकिन वो लोगों ने रिभी उनिट नहीं भेजा तो कुछ न कुछ एरेंज करके मेरे को ये हैंसेट लेना ही परया लेकिन विदोट फॉदा एडियू, लेट्स केट स्टारेग विद अन्बॉक्सिंग दोस्तों जैसे कि आप देख पा रहे हो, ये है बॉक्स ऑफ वन प्लस 5T पहले आकर देखें तो इस बॉक्स में कुछ भी स्पेसिफिकेशन से ऐसे लिखा हुआ नहीं है वैसे दोस्तों मेरे पास 6GB RAM वेरियन, 64GB ROM का ये वेरियन का हैंसेट है इसको छोड़ कर 8GB RAM वेरियन में भी एक और हैंसेट आता है जिसका प्राइस 37,999 रुपीज है फिलाल ये मेरे को 32,999 रुपीज में मिला है Amazon से मैं लिंक आपको छोड़ दूँगा description में भी आपको follow करके खरीच सकते हो आपका OnePlus 5T अब without further ado हम लोग जाके ये plastic silk cover को ये open करते हैं पहले दोस्तों जैसे आप देख पा रहे हो कि ये plastic cover की ऐसे open करने के बाद ही ये handset ऐसे खुल जाता है और अपका OnePlus 5T ये रहा दोस्तों ये red box के साथ ऐसे attractive designs पे आता है अब फिलाल अभी के लिए ये handset का हम लोग ऐसे open कर लेते हैं और side में रखते हैं डिक डिप करते हैं बाकी aspect से पहले जो जो OnePlus 5T के box के साथ आपको मिल जा रहा है जैसे कि आप देख पा रहे हो यहाप एक box ही जैसा है और ये box के अंदर में अगर आप देखोगे तो वो लोग एक back cover दे रहा है जैसे कि आप देख पा रहे हो ये एक plastic black cover है जो कि ऐसे flexible भी है stretchable भी है तो ये ये आप use कर पाओगे पीछे के लिए खास कर कि याप पर बताना जरूरी है जैसे आप सुभी को पता है कि OnePlus 5T का ये protruding camera end जो है कि ये सारे quick starts guides यहाँ पर रखा हुआ है और safety informations पी ऐसे आता है यहाँ पर और इसके छोड़कर never settle OnePlus का ये stickers पी आपको मिल जाएगा दोस्तों आगे बढ़ते वे जैसे आप सभी को पता है कि dash charger आप देख भी पा रहे हो कि OnePlus 5T के साथ आपको dash charger मिल रहा है इसके लिया लग से कुछ आपको देना नहीं परेगा out of the box ही आपको ये dash charger मिल जाएगा और इसके साथ सा type C का USB port आप यहाँ पर मिल जाएगा जो कि बहुत highly securely ऐसे आया है और इसके साथ साथ ये clipping को भी आप ऐसे remove कर सकते हो और देख सकते हो कि build quality जो इसका है वो बहुत ही अच्छा है OnePlus 5T का तो दोस्तों ये सारा चीज आता है out of the box with OnePlus 5T बाकि सारे चीज को aside करते हुए हम लोग dig dip करेंगे handset के उपर पहले दोस्तों ये है OnePlus 5T का handset जैसे आप देख पा रहे हो पहले हम लोग physical overview दे दे देता है सबसे पहले दोस्तों ये तो बहुत ही slim है OnePlus 5T dimensions 156.1 x 75 x 7.3 mm है 7.3 mm thin ये handset बहुत ही अच्छा है holding in one hand में एक premium metal finish के साथ ही आता है और पीछे जैसे आप ये sticker को ऐसे remove कर पाऊगे OnePlus 5T का और remove करने के बाद देखोगे कि उपर में कुछ नहीं आता है OnePlus 5T को towards the right hand side आपको पहले तो SIM ejector tray ऐसे मिल जाता है और जैसे आप सुभी को पता है कि OnePlus की कोई भी अभी तक external micro SD card का support देता नहीं है लेकिन dual nano SIM support यहाँ पर मिल जाता है दोस्तो अब इसको छोड़ कर अब देख पाऊगे यहाँ पर power on and off button भी आता है और towards the left hand side of the handset यह alert की साता है जिसको use करके अब mute, unmute, priority only notifications ऐसे modes आप कर सकते हो जो की बहुत अच्छा initiative step है OnePlus से इसको छोड़ कर volume rockers मिल जाता है towards the left सारा buttons बहुत nicely crafted है, metal build है और towards the bottom end अब देख पाऊगे type C charger input point आता है 3.5 mm jack input return किया है OnePlus 5T की मैंने जो की बहुत अच्छा बात है microphone आता है और इसके साथ साथ single speaker grills भी आता है OnePlus 5T में इसको छोड़ कर पीछे अगर बात करें तो इसमें dual camera setup है 16 megapixel और 20 megapixel shooter की focal aperture f by 1.7 है dual flash setup भी आपको मिल जाएगा OnePlus 5T में और fingerprint scanner क्योंकि 18-9 aspect ratio है screen size में तो fingerprint scanner पीछे आ गया है OnePlus का branding भी आपको मिल जाता है पीछे बात करें सामने की तो सामने आपको 16 megapixel shooter front camera में लेगा earpiece में लेगा sensors है 6.01 का screen size है 18-9 aspect ratio में जो की एक train बनते जा रहा है smart phones में आजकल so now without further ado हम लोग switch on करते है OnePlus 5T को for the very first time एक haptic feedback आपको मिल जाएगा OnePlus का branding आता है power by android तो यह है configuration का screen configuration करते करते हम लोग physical overview और specs के बारे में भी बात कर लेंगे OnePlus 5T में आपको 6.01 का screen size मिलता है इसमें optic AMOLED capacitive touchscreen भी आता है 18-9 के aspect ratio में यह आता है आपके पास 401 PPI का pixel density भी मिल जाएगा आपको यह handset में oxygen OS 4.7 की उपर run होता है आपका OnePlus 5T इसमें आपको Qualcomm Snapdragon की 835 का chipset मिल जाएगा octa core का processor है Adreno 540 का GPU है अप जैसे आप देख पा रहे हो यहापे face recognition भी आता है जो कि मैं आपको दिखाऊंगा कि यह कैसे होता है और जैसे कि आप देख पा रहे हो कि मैं ऐसे facial recognition को अपने face को ऐसे पैचान रहा हूँ यहापे तो यह भी मेरे face को recognize करके रख रहा है 3300 mAh battery में यह आता है फिलाल के लिए आपको midnight black color में ही available है OnePlus 5T Guys, यह रहा पहला view OnePlus 5T का setup हो जाने के बाद जैसे कि आप देख पा रहे हो update अपडेट आचुका है यहापे Oxygen OS OnePlus 5T का बोल रहा है जो कि मैं बाद में कर लूँगा लेकिन दोस्तो सबसे पहला initial impressions जो है color contrast जो है बहुत कमाल की है बहुत अच्छा mix of color आता है यह OnePlus 5T में जैसे कि आप भी देख पा रहे हो और अगर मैं ऐसे drop down करूंगा तो थोड़ा brightness को ऐसे में low कर देता हूँ उसके बाद settings में जाते है हम लोग और फिर सबसे पहले about phone पे जाएंगे तो आप देख पाऊगे कि यहाँ पे यह 6GB RAM variant और 64GB का storage variant में आता है अभी के लिए यह Android 7.1.1 Nougat के ओपर run कर रहा है लेकिन OnePlus का कहना है कि 5 और 5T दोनों ही बहुत ही जल्द Oreo का update आ जाएगा अब customization का options की अगर आप बात करें तो आप देख पाऊगे कि यहाँ पे बहुत सारा options आता है gesture, status bar, alert sliders सारा कुछ अपने हिसाब से मन पसंद हिसाब से कर पाऊगे adaptive brightness भी यहाँ पे आ जाता है जो available lights के तहरे अपने हिसाब से यह configure कर लेता है और उसे साब से display भी देता है अब storage और memory वे आपर हम पर जाएंगे तो आपको देख पाऊगे आप इसमें 52.67 GB जो है वो available memory आता है अपका मतलब storage में आता है अपका वो 52.67 GB out of 64 GB क्योंकि यह 6 GB RAM variant के साथ आता है और 8 GB का अगर आप अपकरोगे तो उसमें 128 GB का internal memory मिल जाएगा तो उसमें ज्यारा memory आपको मिल जाएगा दोस्तों आप दोस्तों जो सबसे चच्चित subject है OnePlus 5T का वो है facial recognition जैसे मैं ऐसे दीख रहा हूँ तो आपको पता ही नहीं चल रहा है कि यह facial recognition से यह खुल जा रहा है अगर मैं ऐसे open करके किसी दूसरे और देखू तो देखिए यह नहीं lock खुल रहा है और अगर ऐसे देख लेता हूँ तो वो तुरंथ हो जाता है तो यह बहुत ही कमाल की चीज है दोस्तों इसको मतलब dedicated video तो मैं बनाऊंगा ही बनाऊंगा कि ऐसे ही यह full होता है कि नहीं कितना secure है facial recognition लेकिन अभी के लिए यह मज़ेदार है अब ऐसे अगर नहीं देखोगे screen के उपर तो वो lock नहीं होता है तुरंथ जैसे देख लेते हो और यह unlock हो जाता है इसको छोड़कर आपको fingerprint scanner भी मिल जाएगा पीछे जैसे कि आप देख पाओगे यह भी बहुत ही responsive है और बहुत ही fast है दोस्तों तो इससाब से secure features के साब से तो वो लोग ध्यान दिया है जैसे OnePlus का कहना है कि payment gateway या फिर कुछ भी secure apps ऐसे होगा तो उसमें facial decognition से सिर्फ काम नहीं होगा उसके लिए fingerprint scanners, pin यह सब भी ज़रूरत परेगा और अगर bloatwares की बात करें तो इसमें आप देख सकते हो कुछ भी bloatwares नहीं है सिर्फ google की जो ऐसे by default apps होता है वो ही सारे आते है इसको छोड़कर ऐसे कुछ अलग से आता नहीं है bloatwares तो उस मामले में भी बहुत ही responsive है OnePlus आगे जाके आप अगर देखोगे display की जो की यह मतलब एक USB होते जा रहा है OnePlus 5T display जो है वो अभी तक 1080p में ऐसे optic AMOLED screen दे रहा है हाँ quad HD display नहीं है लेकिन दोस्तो if you trust me अगर आप देखोगे इस screen को तो आपको पता चल जाएगा कि इसका जो display है वो बहुत ही अच्छा है दोस और इसके साथ बाइडिफॉल बहुत सारे wallpapers भी आता है जो अपने हिसाब से अब मनपसंद कोई भी हो तो उस हिसाब से अब configure कर पाओगे अपने wallpaper को दोस्तो एक और खासी है जो OnePlus 5T का है वो है camera तो अब बारी आता है camera की जैसे आप देख सकते हो कि camera की interface एकदम वैसे ही है जल्दी से हम लोग एक object को ऐसे लाएंगे और कुछ shots ऐसे लेंगे और देखेंगे कि यह कैसे perform करता है जैसे कि आप देख पादे हो without touch to focus इसका जो shutter speed है वो बहुत ही कमाल की है और वैसे और अगर ऐसे बागी कुछ ऐसे objects को में shoot करूँगा तो उसका भी performance अच्छा ही आता ह है दोस्तो और जल्दी से हम लोग अगर front camera को देख लेंगे तो उसमें भी आपको मिल जाएगा 16 megapixel का shooter और front camera से जल्दी से selfie ले लेते है हम लोग तो अगर हम लोग ऐसे ही यह images को देखेंगे जो कि मैं shoot किया हूँ ऐसे ही office के आसपास random click किया हूँ तो आप देख पाँगे फिलहाल initial impressions camera की तो बहुत अच्छा है low source of light है लेकिन फिर भी अच्छा ही presentation हुआ है वैसे dedicated camera review बहुत जल्दा आजाएगा दोस्तो यह OnePlus 5T को लेकर stay subscribe for that so that will be it guys a quick unboxing or first hand overview OnePlus 5T को लेकर hope तो यह video helpful रहाँ सभी के साथ हो सके तो like कीजिए और share कीजिए यह video को सभी के साथ that will be it guys bye for now